हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग साइंस के थर्ड चैप्टर, ठीक है, जिसका नाम क्या है बच्चों, सिंथेटिक फाइबर एंड प्लास्टिक्स, उसके एक टॉपिक है प्लास्टिक्स, उसके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। जैसा कि आप देखोगे, हम लोग चारों तरफ से ऐसे ऑब्जेक्ट से घिरे हुए हैं, ऐसे बहुत सारे ऑब्जेक्ट से घिरे हुए हैं जो किससे बनी हुई है, प्लास्टिक से बनी हुई है। किससे बनी हुई है? प्लास्टिक से। ठीक है, जैसे आप देखोगे प्लास्टिक के बर्तन आते हैं, बाल्टियाँ आती हैं, कुर्सियाँ आती हैं, टेबल्स आते हैं, टोकरियाँ आती हैं, बोतलें आती हैं, ऐसे ही ना जाने कितने ऐसे आइटम होंगे जो प्लास्टिक से बने हुए हैं। ठीक है, यहाँ तक कि आप पॉलीथीन बैग देखते हो जिसमें आप सामान वगैरह लेके आते हो, वो भी क्या है, प्लास्टिक की तो है। ठीक है, तो इस तरह से हम देखते हैं कि हम चारों तरफ से प्लास्टिक से घिरे हुए हैं और हम बहुत सारी चीज़ों के लिए प्लास्टिक पर डिपेंडेंट हैं, निर्भर हैं। ठीक है, लेकिन ये प्लास्टिक थोड़ी है, ये तो ये हम तो बता रहे हैं कि हमारे चारों तरफ क्या चीज़ें हैं। ठीक है, प्लास्टिक की बहुत सारी चीज़ें बनी हुई हैं। तो आइए हम जानते हैं कि वास्तव में प्लास्टिक क्या होता है, ठीक है, और ये कैसे बनता है। ठीक है, और इसके क्या प्रकार हैं, ये सब के बारे में चर्चा करते हैं। तो टॉपिक क्या है, प्लास्टिसिटी। तो बेटा प्लास्टिसिटी क्या होता है? प्लास्टिक प्लास्टिसिटी जो है किसी भी मटेरियल, किसी भी पदार्थ की वो प्रॉपर्टीज़ होती हैं, वो गुण होते हैं, ठीक है, by which they can mould into any shape, जिसको किसी भी आकार में ढाला जा सकता है। यानी जब किसी पदार्थ को किसी मटेरियल में ये गुण होता है कि उसको किसी भी शेप में ढाला जाता है, तो उसके उस गुण को क्या कहा जाता है, प्लास्टिसिटी कहा जाता है। ठीक है, अच्छा, ये जो प्लास्टिक होते हैं ये ऐसे पदार्थ होते हैं, ऐसे सब्सटेंस होते हैं, ठीक है, जो नेचर में, प्रकृति में सिंथेटिक होते हैं। क्या होते हैं? सिंथेटिक होते हैं, संश्लेषित होते हैं। ये अपने आप नहीं बनते, इनको बनाया जाता है, इनको संश्लेषण किया जाता है। ठीक है, और ये जो प्लास्टिक है वो मेनली पेट्रोकेमिकल सोर्सेस, यानी जो पेट्रोकेमिकल यानी जो पेट्रोलियम पदार्थ होते हैं, ठीक है, उनसे उनसे उन, उनसे जो पदार्थ प्राप्त होते हैं उनसे बनाया जाता है। और इनको किसी भी, इनकी खास बात क्या है, इनको किसी भी शेप में ढाला जा सकता है। ठीक है, तो याद रखिएगा प्लास्टिक क्या है, नेचर में सिंथेटिक होते हैं और इनको पेट्रोलियम पेट्रोकेमिकल सोर्सेज से प्राप्त किया जाता है। ठीक है, और इनको किसी भी शेप में ढाला जा सकता है, माउल्ड किया जा सकता है। ठीक है, इसके अलावा प्लास्टिक में खास बात होती है कि plastic do not react easily with air and water. ये हवा और पानी से आसानी से क्रिया नहीं करता है, और जब पानी और ऑक्सीजन से क्रिया नहीं करता तो they do not get oxidise, ये ऑक्सीडाइज भी नहीं होते और इसीलिए डोंट कोरेड इजली, इसलिए आसानी से इसमें जंग भी नहीं लगती या जल्दी ये नष्ट भी नहीं होता है। ठीक है, इसके अलावा प्लास्टिक जो है इसका और एक प्रॉपर्टी है कि जो प्लास्टिक होती है कि प्लास्टिक जो होती है वो हीट और इलेक्ट्रिसिटी के प्रति do not conduct, मतलब उसको अपने में से पास होने नहीं देता, तो एक तरह से इंसुलेटर का काम करता है। ठीक है बच्चों, इसलिए प्लास्टिक क्या है, नॉन बायोडिग्रेडेबल यानी ना नष्ट होने वाला पदार्थ है। तो इतने टॉपिक, इतनी सी जो आपने प्लास्टिसिटी में पढ़ा, क्या पढ़ा आपने पढ़ा कि किसी भी मटेरियल में ये गुण होना कि वो किसी भी शेप में ढाला जा सकता है, उसको इसके गुण, इस गुण को प्लास्टिसिटी कहते हैं। ठीक है, जो प्लास्टिक होते हैं वे ऐसे पदार्थ होते हैं जो नेचर में सिंथेटिक होते हैं, इनको पेट्रोकेमिकल सोर्सेज से प्राप्त किया जाता है, इनको किसी भी शेप में ढाला जा सकता है, ये एयर वाटर से रिएक्ट नहीं करते इसलिए ऑक्सीडाइज नहीं होते, कोराइड नहीं होते, और ये हीट और इलेक्ट्रिसिटी के प्रति आ, मतलब इंसुलेटर होते हैं, कंडक्ट नहीं करते इनको, और ये नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं। तो ये तो इसकी प्रॉपर्टीज़ हो गई प्लास्टिक की, और प्लास्टिक की जो गुण होते हैं उनको प्लास्टिसिटी कहते हैं। ठीक है, अच्छा एक चीज़ और याद रखिएगा, जो प्लास्टिक्स होते हैं वो नेचर में पॉलीमर होते हैं, और पॉलीमर मैंने बताया तो छोटे छोटे सिंगल सिंगल मॉलिक्यूल जुड़ करके पॉलीमर बनाते हैं। ठीक है, तो प्लास्टिक नेचर में पॉलीमर होते हैं। ठीक है, और जो पॉलीथीन है वे एथीन का के, और एथीन मॉलिक्यूल का क्या होता है, पॉलीमर होता है। ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अच्छा, on the basis of effect of heat, यानी हीट यानी ऊष्मा के प्रभाव के कारण जो है हमने क्या किया, इस प्लास्टिक को दो भागों में बांट दिया, एक था थर्मोप्लास्टिक और एक था थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। तो आइए हम जानते हैं थर्मो प्लास्टिक क्या होता है। तो थर्मोप्लास्टिक वे प्लास्टिक होते हैं जो क्या होते हैं, which soften on heating and harden in cooling, यानी जब उनको गर्म किया जाता है तो बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं, और जब उनको ठंडा किया जाता है तो वो क्या हो जाते हैं, हार्ड बन जाते हैं। ठीक है, और इसी के कारण हम क्या कर सकते हैं, they can heated and moulded into another shape. फिर इनको अगर आपको किसी और दूसरे शेप में डालना है तो फिर से पिघला के दूसरे शेप में डाल सकते हैं। ठीक है, और ये अपनी प्लास्टिस प्लास्टिसिटी का जो गुण है वो खोते नहीं हैं। अगर आप उनको बार बार हीट करो या कूल करो तो वो प्लास्टिसिटी का जो गुण होता है मोल्ड करने का वो खोते नहीं हैं। ठीक है, यानी इनको हम बार बार किसी शेप में भी ढाल सकते हैं। ठीक है, एग्जांपल ले लीजिए, जैसे पॉलीथीन हो गया, पीवीसी पाइप हो गया। ठीक है, इसी तरह कुछ कॉमनली कंटेनर, बोतल और शूज़ या हैंग बैग्स भी आते हैं जो थर्मोप्लास्टिक की मदद से बनाए जाते हैं। आइए हम जानते हैं कि थर्मोसेटिंग प्लास्टिक क्या होता है।
थर्मोसेटिंग प्लास्टिक क्या होता है? तो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक वे प्लास्टिक होते हैं जिनको केवल एक ही बार आप माउल्ड कर सकते हो, यानी अगर आपने उनको हीट किया वो सॉफ्ट हुए तो आप उनको केवल एक ही बार किसी शेप में ढाल पाओगे, दोबारा किसी और शेप में नहीं ढाल पाओगे, ठीक है। तो these plastic when mould once can not be softened again, यानी आप एक ही बार उसको सॉफ्ट बना सकते हो, दोबारा नहीं बना सकते हो। और एक बार बन जाने के बाद ये अपनी प्लास्टिसिटी का जो गुण होता है बार बार माउल्ड होने का वो खो देते हैं, ठीक है। अच्छा, इस तरह की जो प्लास्टिक है वो, उसमें हम लोग बेकलाइट और मेलामाइन को रखते हैं, ठीक है। यानी बेकलाइट और मेलामाइन जो है इस तरह के थर्मो सेटिंग प्लास्टिक होते हैं, ठीक है। अब ये जो मैं आपका आपका ये जो क्या है अगला बेकलाइट, इसके बारे में जान लेते हैं ये क्या होता है। जो मैं बेकलाइट क्या है, Bakelite is a good electrical insulator. Bakelite जो होता है वो एक थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होता है और साथ साथ में ये इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर भी होता है, यानी कि अच्छा इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर होता है। और यही कारण है कि इस प्लास्टिक का इस्तेमाल जो है हम लोग इलेक्ट्रिक स्विचेस, प्लग और जितने भी इलेक्ट्रिकल फिटिंग वाले सामान होते हैं वो बनाने के लिए करते हैं, ठीक है। इसी तरह एक मेलामाइन थर्मो सेटिंग प्लास्टिक होता है, तो जो मेलामाइन होता है ना वो हार्ड और स्मूथ सरफेस दोनों रखता है, इसीलिए इसका इस्तेमाल क्रोकरी बनाने में और जो टेबल के टॉप्स होते हैं उनको बनाने में करते हैं, ठीक है। इसके अलावा भी और कई प्रकार के जो आपके प्लास्टिक है जिनका आपको ये टेबल में बताया गया है, उनका यूज़ बताया गया है। जैसे पेट, पेट जो है उसका इस्तेमाल जो है फाइबर, टेक्सटाइल, सॉफ्ट ड्रिंक बोतल बनाने में काम आता है। पॉलीथीन का इस्तेमाल सुपरमार्केट बैग बनाने में, बोतल बनाने में काम आता है। ये सब पॉली पॉलीविनाइल क्लोराइड जो होता है उसका इस्तेमाल प्लम्बिंग पाइप्स में, शॉवर में, कर्टेन में, विंडो फ्रेम में, फ्लोरिंग में, इन सब का चीज़ों को बनाने में काम आता है। तो प्यारे बच्चों, आज आप लोग लोगों ने प्लास्टिक, उसकी प्लास्टिसिटी और ठीक है उसके प्रॉपर्टीज़ और टाइप्स ऑफ प्लास्टिक और साथ-साथ में उसके यूजेस के बारे में जानकारी प्राप्त की है। अगले वीडियो में हम लोग plastic a hazard to environment इसके बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।